आज के समय में मूर्कों की सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो खुद कुछ नहीं बदलते लेकिन उम्मीद करते हैं कुछ बदलेगा जरूर सिंदगी की सबसे बड़ी सीख की जब तक आप नहीं बदलोगे तब तक कुछ नहीं बदलेगा तो अगर आप चाहते हो कि कुछ बदले पहले खुद को बदलना होगा पर मज़े की बात ये है कि हर इनसान चाहता है कि उसके हालात बदले कोई भी इनसान नहीं चाहता कि उसको किसी भी चीज में कम्प्रमाइस करना पड़े हर इनसान चाहता है कि कोई भी चीज उसको पसंद आए तो वे उसे हासिल कर ले उसे खरीब ले कोई भी इनसान छोटे घर में नहीं रहना चाहता कोई भी इनसान कभी भी गरीबी में नहीं रहना चाहता हर इनसान अपने हालातों को बदलना चाहता है फिर क्यों नहीं अपने आपको बदलना चाहता या तो आप अपने comfort zone में अटके रहते हैं जिसकी वज़े से कुछ नहीं कर पाते और अगर शुरू भी कर देते हैं तो कुछ दूर जाकर रास्ते से भटक जाते हैं या फिर उनके सामने कोई बड़ी परिशानी आ जाती है तो अपने आप रुख जाते हैं सुनो आज से अभी से कोई बहाना नहीं कोई कमजोरी नहीं कोई परिशानी नहीं कोई मजबूरी नहीं एता कोई नहीं जो आपको अपने सपने पूरे करने से रोख सके इतने मजबूत बन जाओ कि दुनिया की हर मुश्किल को चीर कर आगे न तरमें शाक सीमनत है अपने सपने सच करने के Greek ऐसी अगर काम करना भूल कर दे तो उसकी तुरंटमथ हो जाती है बस इनो सान और शाक में इतना ही फरक होता है कि इन्सान मरता नहीं बस एक जिन्दाश बनकर रह जाता है, अगर आपकी भी ग्रोफ जिंदगी में रुख गई है, आप भी रुख गए हो, आप भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तो आप भी एक जिंदालास से जादा कुछ नहीं, जब तक आप अपनी परिशानियां और मुश्किलों की वज़े दूसरों को मानते रहोगे, त तक आप अपनी परिशानियां और मुश्किलों को मिटा नहीं सकते, कभी कभी हमको जिंदगी में आगे बाढ़ने के लिए, हमको अपने कमफर्ट जोन, अपना आराम, अपना सब कुछ त्यागना पड़ता है, और उचा मकाम हासिल करने के लिए, दर्दनाक मोर से गुजर लेगे, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भीना भूले, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, थेंक्यों